Hello all of you, a very good morning to all. So आज हम जुलाई 2022 की अंतर्राष्ट्रीय chronology को पढ़ने वाले हैं। इससे पहले हमने मई और जून की क्रोनोलॉजीज पढ़ी थी, लेकिन उसमें कुछ पोर्शंस हमारा बच गया है, तो उसको आप चिंता मत कीजिए, मैं जल्दी ही उसको कवर करवा दूंगी because I was not well during these days. मेरा गला थोड़ा ख़राब था तो इसलिए मैं रिकॉर्डिंग नहीं कर पाई, तो इसलिए मैं इनको भी जल्दी कवर कर दूंगी इन्हीं एक दो दिन के अंदर। तो जुलाई की chronology से हम स्टार्ट करेंगे और जुलाई वाले जो करंट अफेयर्स है, यानी कि जून के जो करंट अफेयर्स हम पढ़ने वाले हैं, उसमें स्पोर्ट्स की खबरें इस बार बहुत ज़्यादा है, स्पोर्ट्स की और अंतर्राष्ट्रीय खबरें बहुत ज़्यादा हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पेज से। यहाँ आप देख रहे हैं चेस के खिलाड़ी है विश्वनाथ आनंद और ये हमारे प्रधानमंत्री हैं। तो ये किस लिए भाई यहाँ पर इनका मीट हुआ है, तो यहाँ देखिए forty fourth FIDE chess olympiad start होने वाले हैं चेन्नई से और इसके लिए इनको जो है मैस्कॉट जो है वो दिया गया है। इसके मैस्कॉट का नाम है थाम्बी, इसको हम आगे और पढ़ेंगे वैसे। फिर देखिए यहाँ पर है आपके विजय अमृतराज, ये जो व्यक्ति हैं इनका नाम है विजय अमृतराज और इनको गोल्डन अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब ये जो खिलाड़ी हैं ये किससे संबंधित है और उनको ये अवार्ड क्यों दिया गया है, तो देखिए टेनिस से संबंधित है और ये जो अवार्ड है ये उन लोगों को दिया जाता है जिन्होंने टेनिस के क्षेत्र में जो है काफ़ी टेनिस को आगे बढ़ाने के लिए कार्य किया हो। तो आप ए टी पी टूर्नामेंट्स के बारे में आपने सुना होगा, तो वो टूर्नामेंट्स इन्हीं के प्रयासों के द्वारा जो है आयोजित किए जाते थे, तो इसीलिए इनको यह पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। फिर देखिए खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो है वो पंचकुला हरियाणा से स्टार्ट होंगे, तो ये भी हमारे लिए काम की बात है। फिर इनको आप जानते ही हैं मिताली राज है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से जो है अभी इन्होंने संन्यास ले लिया है। ये सुनील छेत्री हैं, फुटबॉल के बहुत प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं। फिर देखिए ब्रिक्स का फोर्टीन्थ समिट जो है वो आयोजित हुआ है चाइना के अंदर। ये सारी खबरें मैं फास्ट इसलिए बता रही हूँ क्योंकि आगे हम इसको जो है बहुत ही वाइडली कवर करने वाले हैं। तो अभी हम एक बार ओवरव्यू ले लेते हैं कि मैगजीन में आखिरकार पढ़ना क्या क्या है। फिर देखिए शंग्रीला वार्ता जो है जो सिंगापुर में आयोजित की जाएगी उसके बारे में हमको पढ़ना है। और जो जस्टिस एस शिंदे जो राजस्थान के हाई कोर्ट के अभी मुख्य न्यायाधीश बने हैं, इनका कार्यकाल 41 डेज़ का ही होगा हालांकि, तो इनके बारे में हमको पढ़ना है। योग दिवस के बारे में पढ़ना है और फ्रेंच ओपन इस बार आयोजित हुआ है। आप जानते हैं जो टेनिस है उसके अंदर US open, Wimbledon open, Australian open, उसके बाद में फ्रेंच ओपन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है कप्स होते हैं, इनके बारे में हमको पता होना चाहिए, एग्जाम में इसके ऊपर क्वेश्चंस आते हैं। फिर है हॉकी का एशिया कप आयोजित किया गया है, वो हमको पढ़ना है। और चेस के अंदर अभी एक ग्रैंड मास्टर है, पिछली बार हमने पी श्रद्धानंद करके जो एक प्रज्ञानंद, सॉरी पी प्रज्ञानंद करके जो एक छोटे लड़के हैं उनका बारे में हमने पढ़ा था, वो ग्रैंड मास्टर बने थे। इस बार जो है राहुल श्रीवास्तव के बारे में हमको पढ़ना है जो कि सेवेंटी फोरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं, तो उनके बारे में हम पढ़ेंगे। और उसके अलावा जो है भारत में राष्ट्रपति चुनाव के लिए जो है प्रतिनिधि कौन-कौन है, वहाँ पर किस किस को जो है अपॉइंट किया गया है, तो उनके बारे में हमको पढ़ना है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। ये हमारा पूरा एक ओवरव्यू था मैगजीन का कि आगे हमको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है।
और आगे बढ़ने से पहले बता दूँ कि जो भी आर एस प्रीलिम्स के लिए बेसिकली जो है तैयार कर रहे हैं, आर एस की तैयारी कर रहे हैं, तो प्रीलिम्स में ये जो करंट अफेयर्स है, ये मैगजीन जो है आपके काफ़ी काम आने वाली है, तो इसको ज़रूर से आप कवर करते चलिए और अभी से पढ़ना शुरू कीजिए ताकि आपको आगे जा कर के दिक्कत ना आए। उसके अलावा जो आर पी एस सी के अदर एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, जहाँ करंट अफेयर्स पूछा जाता है, वहाँ पर भी आप ये मैगजीन आपको काफ़ी हेल्प कर सकती है, तो आप ज़रूर से इस मैगजीन को पढ़िएगा। और इस मैगजीन का जो pdf है आपको telegram channel पर मिल जाएगा और आप इसको ज़रूर से ख़रीदें। अगर नहीं खरीद पाते हैं तो ही आप telegram channel पे pdf देखें, क्योंकि जो है pdf से पढ़ना एक अलग चीज़ होती है और ख़ुद के हैंड रिटन नोट्स बना करके लिख करके पढ़ना एक अलग होता है, तो आप इसको ख़रीद लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो चलिए हम आगे स्टार्ट करते हैं हमारे करंट अफेयर्स को। तो फर्स्ट जो है हमारा है डाक कर्मयोगी पोर्टल। सो फ्रेंड्स, फर्स्ट जो न्यूज़ है वो डाक कर्मयोगी पोर्टल के ऊपर है। ये एक पोर्टल है, इस पोर्टल से क्या होगा कि जो भी हमारे जो पोस्ट ऑफिस में कार्य करने वाले जो कर्मचारी है, उनकी जो भी स्किल्स है, उनकी जो भी दक्षता है, उसको उन्नत करने में ये पोर्टल जो है वो सहायक होगा। तो हमारे यहाँ पर संचार, रेल और इलेक्ट्रॉनिक्स और IT के जो मंत्री हैं अश्विनी वैष्णव और संचार राज्य मंत्री जो है देवू सिंह चौहान, इन दोनों ने जो है इसको मिलकर के जो है उसको लॉन्च किया है डाक, डाक कर्मयोगी पोर्टल को। और आप जानते हैं कि हमारी जो इस बार वाली सरकार है उसका एक मेन मोटो है, आपने कई बार पढ़ा होगा, वो कहते हैं कि मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस, यानी कि न्यूनतम सरकार और अधिकतम शासन, यानी कि नौकरशाही की जो कार्य क्षमता है उसमें हमको जो है इजाफा करना चाहिए और शासन की प्रक्रिया को अधिक से अधिक सरल बनाना चाहिए। तो इसीलिए पोर्टल्स को लॉन्च किया जाता है। और ये जो पोर्टल है वो किस लिए लॉन्च किया गया है कि हमारे यहाँ पर जो चार लाख ग्रामीण डाक सेवक हैं, उनके जो कर, वो जो कर्मचारी है उनकी दक्षता जो है, उनकी जो स्किल्स है उसमें वृद्धि की जा सके। तो आप डाक कर्मयोगी पोर्टल के बारे में आप जान चुके हैं कि इसका उद्देश्य क्या है कि ऑनलाइन मोड से जो है जो प्रशिक्षण सामग्री है वो डाक कर्मचारियों को प्रोवाइड की जाए ताकि वो अपनी दक्षता को सुधार सके या बेहतर बना सके। नेक्स्ट खबर देखिए फ्रेंड्स, ये है अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल को लेकर के। तो के के वेणुगोपाल जो है उनके कार्यकाल में तीन महीनों की वृद्धि की गई है। और के के वेणुगोपाल कौन है? तो अटॉर्नी जनरल है भारत के। अगर आपने कार्यपालिका को पढ़ा होगा तो कार्यपालिका के अंदर जो है हमारी यानी कि यूनियन एग्जीक्यूटिव जो है उसके अंदर हमारे जो स, जिनको इंक्लूड किया जाता है, जिन पदों को इंक्लूड किया जाता है वो होता है आपके राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर, और चौथे होते हैं हमारे अटॉर्नी जनरल। ठीक है, ये चार पद होते हैं जो कि कार्यपालिका का हिस्सा होते हैं। तो अटॉर्नी जनरल जो होते हैं वो उनका बेसिकली काम क्या होता है कि ये सरकार के वकील होते हैं। सरकार के, सरकार को जब सुप्रीम कोर्ट में रिप्रेजेंट करना होता है तो वो कार्य अटॉर्नी जनरल के द्वारा जो है वो किया जाता है। अगर हम अनुच्छेद वाइज देखें, संविधान के अनुच्छेद के वाइज देखें तो आर्टिकल 76 के तहत जो है प्रावधान किया गया है कि भारत में जो है केंद्र स्तर पर अटॉर्नी जनरल को अपॉइंट किया जाएगा और ये सरकार के वकील होंगे और राष्ट्रपति के द्वारा जो है इनकी नियुक्ति की जाएगी। उसी प्रकार से अगर राज्यों की बात करें तो राज्यों में होते हैं एडवोकेट जनरल और उसका जो प्रावधान है वो आर्टिकल 165 के तहत है।
और उस आर्टिकल एक सौ पैंसठ के तहत का, क्या कहा गया है कि भाई प्रत्येक राज्य के अंदर जो है सरकारी वकील के रूप में एक एडवोकेट जनरल जो है उसकी नियुक्ति की जाएगी। अटॉर्नी जनरल जो होता है फ्रेंड्स, वो सरकार को जो भी मामले होते हैं उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट को सुप्रीम कोर्ट में रिप्रेजेंट करने का कार्य करता है। और इसकी जो क्वालिफिकेशंस है वो ये है कि भाई जो भी व्यक्ति अटॉर्नी जनरल बनाया जा रहा है वो सुप्रीम कोर्ट के जज बनाने की योग्य, जज बनने की योग्यता रखता हो, या फिर 10 साल तक उन्होंने जो है हाई कोर्ट के अंदर जो है एज अ वकील जो है प्रैक्टिशनर जो है प्रैक्टिस की हो। उसके अलावा वो राष्ट्रपति की नज़र में कोई एमिनेंट जूरिस्ट हो तो जाकर के जो है किसी व्यक्ति को अटॉर्नी जनरल बनाया जाता है। और उसके अलावा इनका कोई कार्यकाल फिक्स नहीं होता है, इनको जो है जैसे ही सरकार बदलती है वैसे ही इनको वकील को भी जो है वो चेंज कर दिया जाता है। अटॉर्नी जनरल जो होते हैं उनके अंडर में कुछ सॉलिसिटर्स जनरल जो होते हैं उनको अपॉइंट किया जाता है जो कि अटॉर्नी जनरल को असिस्ट करते हैं। ठीक है, तो ये थोड़ा सा इसके बारे में था। तो के के वेणुगोपाल के को पढ़ने से हमने जो है इतनी सारी चीज़ें इसको देख ली है कि भाई जो है अटॉर्नी जनरल का पद क्या होता है, उसका महत्व क्या है। सो फ्रेंड्स, अब हम चलेंगे मासिक घटनाओं के सार संग्रह पर। ये पोर्शन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, अभी जो भी हम पढ़ रहे हैं ना, ये पूरी मैगजीन का ओवरव्यू है एक तरीके से। आपको पूरा बर्ड आई व्यू मिल जाएगा कि अंदर हमको क्या-क्या करंट अफेयर्स के बारे में पढ़ना है। तो ये शॉर्ट न्यूज़ है, इसको आप लीव मत किया कीजिए। कभी-कभी ऐसी न्यूज़ यहाँ पर दी होती है जो कि आगे मैगजीन में कवर नहीं होती है, तो इसलिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसका वीडियो भी जो है ज़्यादा बड़ा नहीं बनता है, दस पंद्रह मिनट के अंदर जो है ये कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो इसमें न्यूज़ है वो राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस को लेकर के है। राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस जो है स्टैटिस्टिक्स डे जिसको हम बोलते हैं, इसको 29 जून को मनाया जाता है। और इस बार की इसकी थीम है सतत विकास के आंकड़े। ठीक है, सतत सतत विकास यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट के डेटा। ठीक है, और आप जानते होंगे, आपने महालनोबिस मॉडल के बारे में पढ़ा होगा। तो पीसी महालनोबिस जो है उन्होंने जो है उनके ना उनके जन्म दिवस के ऊपर जो है यानी 29 जून को जो है सांख्यिकी दिवस जो है वो मनाया जाता है। तो इसलिए इसके बारे में भी हमको पता होना चाहिए। फिर विजय अमृतराज के बारे में अभी हमने पढ़ा ही था। इनको जो है टेनिस ऑफ फेम अंतर्राष्ट्रीय टेनिस संघ द्वारा जो है वो गोल्डन अचीवमेंट पुरस्कार से नवाजा गया है। इसके बारे में, इनके बारे में हम आगे और पढ़ने वाले हैं। फिर देखिए नेक्स्ट है आईएमडी जो है, आईएमडी जो है उन्होंने विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक यानी कि वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स निकाला है। और इसके अनुसार देश में जो है किस देश को शीर्ष स्थान दिया गया है तो वो है डेनमार्क। ठीक है, कॉम्पिटिटिवनेस कहाँ पर सबसे ज़्यादा है तो डेनमार्क के अंदर है। अगर भारत की बात करें तो भारत का इसमें सैंतीसवां स्थान है। कौन सा स्थान है? सैंतीसवां। हालांकि इस न्यूज़ को भी हम आगे कवर करेंगे। फिर देखिए यहाँ पर जो है, फिर नेक्स्ट खबर देखिए फ्रेंड्स, ये हालांकि इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। पाल पालोनजी मिस्त्री जो है एक शापूरजी पालोनजी समूह के प्रमुख रहे हैं, उनका निधन हुआ था और उनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। ऐसा क्वेश्चन मेरे हिसाब से नहीं पूछा जाता है। फिर अग्निपथ योजना है, इसके बारे में भी हम बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, इसलिए मैं इसको यहाँ कवर नहीं करूँगी। अब देखिए असम के अंदर कामाख्या माता का मंदिर आप जानते ही हैं, कामाख्या ट्रेन भी जाती है यहाँ से। तो ये जो कामाख्या माता का मंदिर है, यहाँ पर एक चार दिवसीय मेले का आयोजन किया जाता है और मेला काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कल्चर रिलेटेड एस्पेक्ट में। इस मेले का नाम है अम्बुबाची मेला। आपसे पूछा जाएगा अम्बुबाची मेला जो है वो कहाँ का प्रसिद्ध है, तो वो असम में आयोजित किया जाता है।
फिर देखिए आपका अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ यानी कि इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन, इसका अध्यक्ष जो है अभी मोहम्मद जलूद को जो है वो बनाया गया है, ये भारत से संबंधित है। फिर देखिए ब्रिटेन की एक लड़की हैं जिनका नाम है, बायोमेडिकल की छात्रा हैं जिनका नाम है खुशी पटेल, और इनको मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड जो है उस अवार्ड से नवाजा गया है। और मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड का मतलब ये है कि पूरे विश्व में जो भारतीय महिलाएँ रहती हैं वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकती हैं। तो ये ब्रिटेन की रहने वाली है हालांकि, लेकिन भारत से इनका संबंध है, इसलिए इनको जो है ये इसमें इन्होंने पार्टिसिपेट कर पाई हैं मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड। तो मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड का जो खिताब है ये भी खुशी पटेल ने जीता है। फिर देखिए एक पोर्टल जो है उसको लॉन्च लॉन्च किया गया है, स्कीम को लॉन्च किया गया है, उस स्कीम का नाम है निपुण। तो ये एक इनिशिएटिव है जो कि आपके जो निर्माण कार्यों में लगे हुए जो श्रमिक होते हैं उनके कौशल को बेहतर बनाने के लिए इसको लॉन्च किया गया है, ठीक है। तो एक राष्ट्रीय पहल है जिसका उद्देश्य क्या है कि जो निर्माण कार्यों में, जो कंस्ट्रक्शन वर्क में जो व्यक्ति, जो लोग, मजदूर लोग लगे हुए हैं, उनके कौशल को जो है, उनके स्किल्स को जो है वो बेहतर बनाया जा सके। अभी हमने पीछे पढ़ा था जो है डाक कर्मयोगी के बारे में, जो कि जो जो पोस्टल कर्मचारी हैं, पोस्ट ऑफिस के जो कर्मचारी हैं, उनकी दक्षता में सुधार करने के लिए है। और यहाँ जो निपुण है ये आपके जो निर्माण कार्यों से संबंधित जो व्यक्ति हैं, जो श्रमिक हैं, उनके कौशल को बेहतर करने के लिए इसको लॉन्च किया गया है। फिर देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है बेंगलुरु से संबंधित। बेंगलुरु में एक स्कीम लॉन्च की गई है जिसका नाम है वन हेल्थ। इससे क्या होगा फ्रेंड्स कि ये वन हेल्थ जो स्कीम होगी ये पशुओं, मनुष्यों और पर्यावरण, इन तीन लोगों को इसमें इंक्लूड करेगी और इनसे रिलेटेड जो भी स्वास्थ्य की चुनौतियां हैं उसको निपटने में ये स्कीम जो है वो कार्य करेगी। देखिए होता क्या है कि जूनोटिक बीमारियां बहुत ज़्यादा फैल रही हैं। जूनोटिक यानी कि जानवरों से इंसानों में फैलने वाली बीमारियाँ ज़्यादा फैल रही हैं और उसके अलावा जो हम मेडिसिन लेते हैं उसका भी जो है हमारे ऊपर जो है एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस जो है वो बढ़ गया है बॉडी के अंदर। तो आप जानते होंगे, कई बार आपने अखबार में पढ़ा भी होगा कि भाई एंटीबायोटिक्स ज़्यादा नहीं लेनी चाहिए, उससे शरीर में जो है एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस डेवलप हो जाता है। तो ये सारी खबरें जो है, ये सारी जो चीज़ें हैं उनको, उनसे निपटने के लिए जो स्कीम है इसको लॉन्च किया गया है जिसका नाम है वन हेल्थ स्कीम। और ये कहाँ से लॉन्च की गई है? तो बेंगलुरु से लॉन्च की गई है। और जो है इसके अंदर पशुओं, मनुष्यों और पर्यावरण, इन तीनों को जो है वो इंक्लूड किया जाएगा ताकि जो जूनोटिक बीमारियां हैं उनके बारे में पता लगाया जा सके कि भाई ये जानवरों से इंसानों में कौन-कौन सी बीमारियां हैं जो कि फैलने का अंदेशा है। फिर देखिए भारत के जो उपराष्ट्रपति है एम वेंकैया नायडू, उन्होंने पहली बार तीन देशों की यात्रा की है, यानी कि भारत से पहली बार किसी उपराष्ट्रपति ने तीन देशों की यात्रा की है, जिसमें दो तो अफ्रीका के देश है जिसका नाम है गैबन और सेनेगल, और तीसरा है एक अरबी देश जिसका नाम है कतर। ठीक है, इन तीनों को आप जो है मैप में लोकेट कीजिएगा, मैं इसको यहाँ पर अभी बता नहीं रही हूँ आपको। फिर आगे हम इसको और जो है थोड़ा सा वाइडली पढ़ेंगे। आगे देखिए कि जो अ, <clears throat> नीति आयोग है, उसके नए सीईओ को अपॉइंट किया गया है। नई सीईओ कौन है? तो वो है परमेश्वरन अय्यर। तो ये सेवानिवृत्त यानी कि रिटायर्ड IAS अधिकारी हैं, जिनको कि नीति आयोग का सीईओ जो है वो बनाया गया है। इससे पहले अमिताभ कांत जो है वो इस पोस्ट पे थे और अभी परमेश्वरम अय्यर जो है इनको बनाया गया है। फिर देखिए किन दो अफ्रीकी देशों को राष्ट्रमंडल देशों के समूह में शामिल किया गया। राष्ट्रमंडल देश आप समझते हैं, कॉमनवेल्थ जो गेम्स होते हैं, कॉमनवेल्थ नेशंस होते हैं, जो कि किसी ज़माने में ब्रिटेन की कॉलोनी रहा करते थे, ऐसे देशों को कॉमनवेल्थ या राष्ट्रमंडल देश कहा जाता है। तो दो अफ्रीकी देश इसमें इंक्लूड हुए हैं, नाम है केबन और टोगो। फिर देखिए जो सी बी डी टी है यानी कि केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड, उसके नए अध्यक्ष बनाए गए, नाम है उनका नितिन गुप्ता। फिर देखिए जी ट्वेंटी का जो शिखर सम्मेलन है उसकी मेजबानी जो है इस बार जम्मू कश्मीर को दी गई है। 2023 में आयोजित होगा जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन, भारत को मेज़बानी मिली है और भारत में ये जो आयोजन है ये कहाँ किया जाएगा तो जम्मू कश्मीर में किया जाएगा। फिर देखिए येल और कोलंबिया यूनिवर्सिटी के द्वारा पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक जो है वो जारी किया जाता है, जिसको हम आगे पढ़ने वाले हैं डिटेल में। और इसके अंदर किस देश को शीर्ष स्थान मिला है तो वो है डेनमार्क। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो खबरें हैं हो सकता है आपको बड़ी नॉर्मल लगे, लेकिन पर्यावरण से संबंधित जो प्रश्न है वो काफ़ी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और जो करंट में है उसको तो आपको अच्छे से याद करना ही करना है, क्योंकि ये लोग क्या करते हैं कि भाई कुछ अटपटे क्वेश्चन बनाने के चक्कर में जो है ना ऐसे ही चीज़ें ला करके आपको दे देंगे, फिर आप सोचेंगे कहाँ से प्रश्न पूछा है। तो ये मैगजीन्स में ये फ़ायदा होता है कि आपको जो है इस प्रकार के जो अटपटे प्रश्न होते हैं ना उसको डील करने में काफ़ी आसानी हो जाती है। फिर देखिए एक महिला है जिनका नाम है नवजीत ढिल्लो और इनको जो है कजाकिस्तान के अलमाटी में कोसोनोव मेमोरियल में जो है जो एथलेटिक्स मीट हुआ था उसमें स्वर्ण पदक इन्होंने जीता है। तो ये जो महिला हैं, पुरुष नहीं है, महिला हैं और उनका संबंध जो है वो डिस्कस थ्रोअर से है। जैसे हमारे यहाँ पे कृष्णा पुनिया है तो वो काफ़ी जो है ऐसे डिस्कस थ्रो की बहुत अच्छी खिलाड़ी हैं। उसी प्रकार से अभी नवजीत ढिल्लो जो है उनको डिस्कस थ्रो के अंदर जो है स्वर्ण पदक उन्होंने जीत जीता है कजाकिस्तान में। फिर देखिए मुख्य सचिवों का पहला राष्ट्रीय सम्मेलन हमारे देश में आयोजित किया गया। मुख्य सचिव आप जानते हैं चीफ सेक्रेटरी, पूरे राज्य के अंदर जो है सबसे बड़ा जो IAS अधिकारी होता है वो आपका मुख्य सचिव ही होता है और उनकी जो मीटिंग हुई है वो धर्मशाला में आयोजित की गई है हिमाचल प्रदेश में। फिर देखिए मरुस्थलीकरण और अनावृष्टि की रोकथाम के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है सत्रह जून को और इस बार की उसकी थीम क्या थी, तो इस बार की उसकी थीम थी एक साथ सूखे से निपटना। फिर देखिए कि जो यूनाइटेड नेशंस है उसका जो ग्लोबल कॉम्पैक्ट नेटवर्क है उसमें ग्लोबल एसडीजी पायनियर के रूप में एक व्यक्ति को चुना गया है जिनका नाम है रामकृष्ण मुकाबिल्ली। ठीक है, तो इतना ज़्यादा भी इंपॉर्टेंट नहीं है, थोड़ा बेसिक सा है, दिमाग में रखिएगा। फिर देखिए फीफा वर्ल्ड कप जो है जो फुटबॉल से रिलेटेड है उसका आयोजन कहाँ किन देशों में किया जाएगा, तो अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा के अंदर जो है इन तीन देशों के अंदर फुटबॉल का आयोजन यानी फीफा विश्व कप का आयोजन किया जाएगा। अभी तो 2026 में इसका आयोजन होना है तो अभी इतना याद रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये याद रखिएगा कि अमेरिका मैक्सिको के साइड में जो है इसका आयोजन किया जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट है, ये भी स्पोर्ट्स से रिलेटेड खबर है कि जो आपका नाइन्थ कैटोलिका शतरंज महोत्सव था उसमें लाइव फीडे रेटिंग के अंदर जो 2500 पॉइंट की जो बाधा होती है उसको तोड़ करके जो ग्रैंड मास्टर बने, नए जो ग्रैंड मास्टर बने हैं सेवेंटी फोर्थ में, उनका नाम है राहुल श्रीवास्तव। और ये कहाँ से संबंधित है? तो तेलंगाना से संबंधित है। फ्रेंड्स, जो चेस का गेम है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है भारत में और इसमें कई खिलाड़ी हैं जो कि अभी सामने उभर करके आ रहे हैं, जैसे कि प्रज्ञानंद जो है वो एक छोटे बच्चे हैं और उन्होंने ग्रैंड मास्टर का खिताब जीता था, तो उनका नाम आप याद रखिएगा। अभी राहुल श्रीवास्तव है, इनका नाम याद रखिएगा। विश्वनाथ आनंद को आप जानते ही हैं। मैग्नस कार्लसन जैसे खिलाड़ी हैं, चेस के बहुत माने हुए खिलाड़ी हैं। तो इन कुछ खिलाड़ियों के नाम आपको पता होने चाहिए ताकि आप एलिमिनेट करने में आपको आसानी रहे कि भाई अगर इनका नाम आया तो आपको पता रहे कि ये तो चेस से संबंधित है, ये जो खिलाड़ी है वो इसमें है या नहीं है, तो आपको पता हो जाएगा क्वेश्चन के अंदर। फिर देखिए जो कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय है उन्होंने राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सेवा वितरण आकलन जो है वो जारी किया है और उसमें उन्होंने बताया कि जो केंद्र शासित प्रदेश है, जो यूटीज़ है, उसमें उसमें शीर्ष स्थान जम्मू कश्मीर का है कि भाई जो कार्मिक और लोक शिकायत जो इससे मामलात जो कार्य होते हैं या ई गवर्नेंस से रिलेटेड जो कार्य हैं उसके अंदर जो है जम्मू कश्मीर का परफॉर्मेंस जो है केंद्र शासित प्रदेशों में काफ़ी अच्छा रहा है। फिर देखिए जी सेट ट्वेंटी फोर जो है उसको लॉन्च किया गया है और इसको लॉन्च करने के लिए कंपनी को स्वीकृति जी दी गई थी जिसका नाम है टाटा प्ले। इस जी सेट ट्वेंटी फोर के बारे में हम आगे पढ़ेंगे। ये कम्युनिकेशन यानी कि संचार उपग्रह है, ठीक है। फिर देखिए भारत और बांग्लादेश के बीच में, ये तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा, भारत और बांग्लादेश के बीच में एक सैन्य अभ्यास होता है जिसका नाम है संप्रति एक्सरसाइज। तो ये संप्रति एक्सरसाइज जो है जशोर सैन्य स्टेशन जो है वहाँ पर इसको आयोजित किया गया है। फिर नेक्स्ट देखिए कि आपका जो यूनाइटेड नेशन का सिक्योरिटी काउंसिल है यानी कि सुरक्षा परिषद है, आप जानते हैं कि उसमें पंद्रह सदस्य होते हैं, पाँच तो परमानेंट है। कौन कौन से हैं पाँच परमानेंट? तो देखिए एक तो है आपका अमेरिका, दूसरा है आपका यूके यानी कि इंग्लैंड, और तीसरा है आपका रशिया, फिर है आपका फ्रांस, और फिर है आपका एक कौन सा छूट रहा है, फ्रांस है, और फिर एक है रशिया। तो ये पांच तो होते हैं इसमें, सॉरी चाइना, तो ये तो होते हैं पांच परमानेंट सदस्य, और इसमें जो बाकी के दस सदस्य होते हैं वो नॉन परमानेंट सदस्य होते हैं जो कि दो दो साल के अंतराल में बनते रहते हैं। तो अभी इसमें देखिए कि, और इसमें भी सीट्स होती है, जैसे कि अफ्रीका के जो देश होंगे उनमें तीन सीटें होती है, एशिया पैसिफिक में तीन सीटें होती है, ऐसे करके सीट्स डिवाइडेड हैं। तो अभी इसमें कहा गया है कि जो माल्टा, मोजाम्बिक और स्विट्ज़रलैंड है उनके अलावा अभी अस्थायी सदस्य के रूप में किन दो देशों को और नियुक्त किया गया है दो हज़ार तेरह और तेरह, दो हज़ार तेईस से चौबीस के कार्यकाल के लिए, तो वो है इक्वाडोर और जापान। तो ये आपको ध्यान रखना चाहिए क्योंकि अभी करंट का मैटर है। फिर देखिए पेरिस के अंदर अभी जो आपका फ्रांस, पेरिस का जो फ्रांस है, सॉरी फ्रांस में जो पेरिस है वहाँ पर आपका एक सौ छब्बीसवां फ्रेंच ओपन जो है वो अभी आयोजित किया गया है, और उसके अंदर जो पुरुषों का टेनिस है उसके अंदर किसने इस खिताब को जीता है? देखिए अपने आप में रिकॉर्ड है। मैं जब से स्कूल में पढ़ा करती थी तब से मैं देख रही हूँ कि राफेल नडाल जो है इस कप को हर बार जो है राफेल नडाल ही जीत करके लेके जाते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है, राफेल नडाल स्पेन के खिलाड़ी हैं और फ्रेंच ओपन में जो है ये इन्होंने इस बार जो है इस पुरस्कार को जीता है।
फिर देखिए जो सत्रहवां मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म महोत्सव आयोजित किया गया है, उसके अंदर जो है एक अवार्ड दिया गया है जिसका नाम है स्वर्ण शंख पुरस्कार। और ये पुरस्कार हमारे एक फ़िल्म है जिसको दिया गया है, उस फ़िल्म फ़िल्म का नाम है turn your body to the sun. ये जो फ़िल्म है ये सोवियत रशिया के ऊपर जो है बेस्ड है। उसमें एक पिता की कहानी है और वो किस प्रकार से एक वॉरियर यानी कि एक योद्धा की तरह लड़ते हैं और फिर उनकी बेटी जो है उनको उनके बारे में पढ़ती है और उनको कॉपी करने की कोशिश करती है। तो turn your body to the sun ये एक फ़िल्म है जिसको कि ये स्वर्ण शंख पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। फिर देखिए कुछ हमारे स्टेट से रिलेटेड खबर है कि भारतीय खाद्य संरक्षा एवं मानक प्राधिकरण जो है उसने उसका जो चौथा राज्य खाद्य सूचकांक जो है उसको जारी किया गया है और उसमें पूरे देश के अंदर खाद्य सुरक्षा को लेकर के जो है इंडेक्स जारी किया गया है और उसमें टॉप किसने किया है तो टॉप किया है तमिलनाडु ने, यानी खाद्य सुरक्षा को लेकर के वहाँ पर मानक जो है वो काफ़ी अच्छे हैं। फिर देखिए आपका जो नमूना पंजीकरण प्रणाली है, इसको छोड़िए, आगे हम और पढ़ेंगे इसके बारे में। तो बेसिकली बात इसमें ये की गई है कि भारत के अंदर जो जीवन प्रत्याशा है ना वो बड़ी है। तो जीवन प्रत्याशा हमारे यहाँ कितनी है, 69.7 ईयर हमारे यहाँ जीवन प्रत्याशा, यानी कि मैक्सिमम इतने साल जो है एक व्यक्ति यहाँ पर जीता है। हालाँकि जो ग्लोबली अगर हम बात करें यानी पूरे विश्व में, तो ये बेहतर वर्ष जो है वो है, यानी कि ग्लोबली जो है हम अभी भी बहुत पीछे हैं, तो ये है। फिर देखिए वैज्ञानिकों ने जो अभी कैरेबियन द्वीप समूह जो है वहाँ पर मैंग्रोव के, मैंग्रोव आप समझते हैं ऐसे पेड़ जो जिनका जो आधे पानी के अंदर जो है वो सर्वाइव करते हैं। आप जानते हैं पानी के अंदर दलदली भूमि के अंदर तो वैसे चावल की खेती होती है, लेकिन वो तो क्या है एक सैपलिंग हो, पूरा पेड़ नहीं है। पेड़ जो होते हैं वो क्या होते हैं, उनकी जड़ें जो होती हैं उनमें नेमेटाफोर्स होते हैं जिससे कि वो जो है श्वास ले सकते हैं पानी के अंदर। और ये ऐसे जो पेड़ होते हैं उनका मैंग्रोव्स कहते हैं। और ये आपको मिलेंगे जैसे कि बांग्लादेश साइड है, अपना बंगाल साइड का जो एरिया, बे ऑफ बंगाल वाला एरिया है, गुजरात के साइड में जो तटीय इलाका है वहाँ पर आपको मैंग्रोव्स देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक बैक्टीरिया की खोज की गई है और ये विश्व का सबसे विशाल बैक्टीरिया, और बैक्टीरिया को नाम दिया गया है थियो मार्गरेटा मैग्नीफा। तो अगर आपसे पूछ ले थियो मैग्निका मार्गरेटा मैग्नीफा अभी हाल ही में जो खबरों में था ये क्या है, तो आप बताएँगे कि ये कैरेबियन द्वीप समूह के जो मैंग्रोव्स है वहाँ पर पाया गया एक बैक्टीरिया है, ठीक है। फिर एक बहुत ही अंतर्राष्ट्रीय इंपॉर्टेंट खबर है, इंपॉर्टेंट खबर है, वो है इसराइल ने किस अरब देश के साथ में पहला एफटीए साइन किया है। एफटीए क्या होता है, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, ठीक है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट क्या होता है कि भाई कुछ वस्तुओं के ऊपर जो वस्तुओं वो लोग एग्री करेंगे उसके ऊपर जो है टैक्सेस को बिल्कुल ज़ीरो कर दिया जाएगा, ठीक है, इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगाई जाएगी, मुक्त आपा व्यापार जो है उन चीज़ों का हो पाएगा। तो संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई के साथ में जो है इसराइल ने, पहला अरब देश है जिसके साथ में इसराइल ने जो है ये एफटीए साइन किया है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट खबर है, इसको हम आगे और डिटेल में पढ़ेंगे। तो चलिए थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। ये है आपके परमेश्वरम अय्यर जिनको कि सीईओ बनाया गया है नीति आयोग का।
फिर देखिए ये है नवजीत ढिल्लों और ये ओलंपिक एथलीट हैं और इनको अभी जो है डिस्कस थ्रो के अंदर स्वर्ण पदक ये कजाकिस्तान से जीत करके लेकर के आई भारत के लिए। याद रखिएगा खिलाड़ी का नाम और डिस्कस थ्रो के अंदर जो है इनको अवार्ड मिला है। आपको आरएस के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको ज़रूर से ही याद रखना है क्योंकि स्पोर्ट्स वाला हमारे को मेन्स में भी पढ़ना है, इसलिए इनका नाम आपको अच्छे से याद होना चाहिए। ये देखिए मैंने आपको अभी बताया था कि turn your body to the sun, ये जो है एक मूवी है और इसको अभी स्वर्ण शंख पुरस्कार मिला है। और ये देखिए ये सोवियत प्रिजनर जो है यूएसएसआर के जो प्रिजनर है उनके ऊपर जो ये कहानी लिखी गई है। फिर ये आप देख सकते हैं यहाँ पर डाक कर्मयोगी पोर्टल, यानी कि जो डाक कर्मचारी हैं उनकी कौश जिनका जो कौशल विकास है उसको करने के लिए इसको बनाया गया है। एक निपुण पोर्टल भी बनाया गया है जो कि निर्माण कार्य में से लगे हुए जो श्रमिक हैं उनके कौशल को बढ़ाने के लिए बनाया गया है। सो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य को, और मैं पहले ये चाहती हूँ कि आपको प्रादेशिक परिदृश्य पढ़ा दिया जाए ताकि आपको जो राजस्थान की न्यूज़ है वो जल्दी मिल पाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, और आप इसको पढ़िए जब तक, और फिर बताइए आपका क्या क्या फीडबैक है। और जो लोग कंटेक्ट करना चाहते हैं मुझसे या कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर लिख सकते हैं, मैं वहाँ ज़रूर से आपको रिप्लाई करूँगी। कमेंट सेक्शन में भी आप बता सकते हैं आपकी क्या समस्या है या जो भी आपको पूछना चाहते हैं, जो भी आपकी क्वेरी है वो आप यहाँ पर पूछ सकते हैं। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you very much.